नमस्कार स्वागत है आपका एबीपी न्यूस पर मैं हूँ आपके साथ शीरीन और वक्त हो गया है 24 घंटे 24 रपोर्टर का जहां आपके लिए लेकर आ रहे हैं 24 घंटे की बड़ी खबरों की पूरी डोज वो भी नॉन स्टॉप पहले देख लेते हैं इस शो में आगे आपके लिए आज क्या हरखास तो इनके अलावा और भी खबरे होंगी लेकिन सबसे पहले आज की बड़ी खबर केंद्री कैबिनेटे वन नेशन वन इलेक्शन पर हाई लेवल कमेटी की रिपोर्ट को दी मंजूरी संसत के आगामी सत्र में सरकार ला सकती है बिल वन नेशन वन इलेक्शन पर मोधी सरकार ने लोग सभा चुनाओं से पहले पूर्व राष्ट्रपती रामनाथ कुविंद के अगवाई में जो कमेटी बनाई थी उसके प्रस्तावों को केंद्री कैबिनेट ने मंजूर कर लिया है इसके तेहंट देश में एक साथ सारे चुनाव कराने का रास्ता सुझाए गया है प्रस्ताव के मुताविक पहले चरण में लोग सभा और राज्यों के विधान सभा के चुनाव एक साथ कराए जाएंगे वहीं दूसरे फेज में स्थानिय निकायों के चुनाव एक साथ होगे एंडिये सरकार की कैबिनेट ने आज सर्व सम्मती से अब इस इन रेक्मेंडेशन को एकसेप्ट किया और इसका इंप्लिमेंटेशन दो फेजिस में होगा लेकिन कॉंग्रस का कहना है कि वन नेशन वन इलेक्शन का प्रस्ताव ही व्यवारिक नहीं है मोदी सरकार असल मुद्दों से भटकाने के लिए ऐसा कर रही है पश्यम बंगाल की सीए ममतव एनरजी तो आट महीने पहले ही यानि जनवरी दोजार चौवीस में वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर अपनी असेहमती जता चुकी है इस साल हुए लोगस्वाच चुनाओ से पहले वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर सरकारी अस्तर पर हल चल जोर सोर से हुई थी अब सरकार ने एक कदम और आगे बढ़ा दिया है और एक देश एक चुनाओ पर विपक्षी दलों से बात करेंगे तीन मंत्री एक देश एक चुनाओ पर विपक्षी दलों से बात करने की रण नीती भी सरकार ने तयार कर दिया और इसके लितीन मंत्रियों को जम्मेदारी दी गई है और इस पर सरकार की मंशा पर भी सवाल खड़े किये रहे राहूल गांधी पर आपत्ती जनक बयान देने वाले बीजेपी नेताओं के खिलाफ सड़क पर उत्री कॉंग्रेस देश के कई राज्यों में कॉंग्रेस का प्रदर्शन राहूल गांधी पर विवादित बयान देने वाले अंडिये नेताओं के खिलाफ एक्शन की मांग को लेकर कॉंग्रेस वरकर सड़क पर उत्रे देश के कई शेहरों में कॉंग्रेस कारेकरताओं ने प्रदर्शन कर अपने गुस्टे का इजहार किया दिल्ली में कॉंग्रेस कारेकरताओं ने बीजेपी हेड़कॉर्टर के सामने हंगनामा करने की कोशिश की कॉंग्रेस कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने पहने ही बेरिकेट्स लगाए हुए थे पुलिस ने कॉंग्रस कारेकरताओं को बीजेपी मुख्याले पहुचने से पहने ही रोग दिया पटना में कॉंग्रस कारेकरताओं ने केंद्रिय मंतरी रवनीत सिंग बिट्टू का पुतला फूका प्रदर्शन में बिहार कॉंग्रेस के अध्यक्ष अखिलेश सिंग विधायक दल के नेता शकील खान भी शामिल हुए कॉंग्रेस नेताओं ने कहा कि बिट्टू को माफी मांगनी चाहिए हैदराबाद में सडक पर उत्रेक कॉंग्रेस कारेकरताओं ने जम कर हंगामा किया यहां कॉंग्रेस कारेकरताओं ने रवनीत सिंग बिट्टू का उतला फुका कॉंग्रेस के हंगामे के बीच केंद्रिय मंतरी रवनीत सिंग बिट्टू ने कहा कि राहूल की बात का समर्थन पन्नू जैसा आतंकी करता है प्रदर्शन के बीच शिव सेना शिंदे गुट के विधायक संजे गायकवार्ड के खिलाफ कॉंग्रिस सांसर्च सी किरन ने तेलंगाना में पुलिस शिकायत दर्च कराई है दिल्ली में भी कॉंग्रिस के द्वारा विवादित बयान देने वाले नेताओं के खिलाफ पुलिस में शिकायत दी गई है हर्याना विधान सबा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस ने जारी किया गोशना पत्र, महिलाओं को पेंशन, युवाओं के लिए सरकारी भर्ती, OPS की बहाली और चातिगत सर्वे का वादा हर्याना जीतने के लिए कॉंग्रेस ने अपने संकल पत्र में साथ गरंटी का वादा किया है कॉंग्रेस ने महिलाओं को हर में ही ने 2,000 रुपए, 500 रुपए में गैस सिलेंडर, 300 यूनिट फ्री बिजली, 25 लाग तक मुफ्ट इलाज, 6,000 रुपए की बुजूर्ग विव्यांग और विद्वा पेंशन, गरीबों को 100 गज का प्लॉट देने का वादा किया है शांत है, कुवरापा पेंशन है, विद्वा पेंशन है, और ओल्ड पेंशन स्कीम देने का हम वाइदा कर रहे हैं इन वादों के साथ ही कॉंग्रेस में हरिवांग वागू करने और जाती जन्गन्रा कराने का भी वादा किया है साथ ही त्री मिलेयर की सीमा तस लाक रुपए करने और नशा मुख हर्याना बनाने की दर्वेक देगी देगा कुरानी पैंशन योजना को बहाल किया जएगा। गॉंग्रेस अर्याना को नशा मुख बनाएगी पिछडी जाते हो को उनका उत्यजित सामले यह सुनिश्चित करने के लिए जाती सर्वेक करा जाएगा। कॉंग्रेस के बाद कल यानि गुरु वार को बीजेपी भी हर्याना के लिए अपना फिंकल पत्र जारी का थक्ति है। जमू कश्मीर में विदान सभा चुनाओ के पहले चरंग का मद्दान खत्म 24 सीटो पर शांती पून डंग से हुई वोटिंग। किष्टवार के इस पोलिंग बूत पर पड़ी संख्या में जो महिलाए हैं अपने मतों का इस्तमाल करने के लिए आपर पहुची है। कोई पालकी में बैठ कर वोट देने पहुचा तो कोई वीलचेर पर बैठ कर वोट देने आया। कि बिजबिहारा से महभूबा मुफ्ती की बेटी इलतिजा मुफ्ती उम्मीदवार है। पहले चरण के मद्दान में किष्टवार में सबसे ज़्यादा पुलवामा में सबसे कम वोटिंग हुई। देश के अलग-अलग राज्यों में रहने वाले 35,000 से अधिक विस्तापित कश्मीरी पंडितों ने भी की वोटिंग उनके लिए 24 स्पेशल बूद बनाए गए थे। अर्विन केजरिवाल जल्द खाली करेंगे सरकारी बंगला, सबी सरकारी सुविदाएं छोड़ेंगे, आपने कहा बीजेपी की साजिश का शिकार हुए हैं केजरिवाल। दिल्ली के सिएम पत से स्तीफा देने के बाद अब अर्विन केजरिवाल बत और सिएम मिलने वाली सभी सुविदाएं छोड़ेंगे, दिल्ली के सिविल लाइन्स का सिक्स फ्लैक स्टाप रोड का बंगला भी केजरिवाल आने वाले दिनों में छोड़ देंगे, बत और सि केजरिवाल ऐसे नेता नहीं है उन्होंने फैसला किया है कि अगले कुछ हपते के अंदर वो अपना मुख्यमंत्री का आवास खाली कर लेगा दिली में सीम के लिए कोई आधिकारी बंगला तै नहीं है केजरिवाल जिस बंगले में रहते थे उसके रेनोवेशन पर बीजेपी ने सवाल उठाये थे सूत्रों के मुताबिक केजरिवाल अपने विदानसवा छेतर नई दिली में ही अपना नया ठिकाना बना सकते हैं बीजेपी केजरिवाल को लेकर त्याग वाली थोरी पर सवाल उठा रही है संजे सिंग जी आपकी जानकादी के लिए बता दू कि अब वो पूर मुख्यमंत्री होनी वाले हैं इसलिए जो त्याग की मूर्ती दिखा रहे हैं वो असल में जो सविधानी तोर पर जो चीजें हैं वो ही हो रही है बिहार में अगले साल होने वाले विधान सभा चुनाओं के लिए सियासी सरगर्मी तेज हो गई है 2024 लोग सभा चुनाओं में विजेपी से एक सिट कम लड़ने वाली जेडियू का कहना है कि विधान सभा चुनाओं में हम बड़े भाई की प्रुमिका में रहेंगे हम लोग 74 सिट पर आगे रहे हैं जनतादल उनाइटेड 68 सिट पर भाजपा रही है 2020 के विधान सभा चुनाओं में एंडिये से सबसे ज़्यादा सीट पर जेडियू ही चुनाव लड़ी थी 2005 से अब तक बीजेपी के साथ अलाइंस में ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ी है अलाकि बीजेपी का कहना है कि गड़ बंदन में ना कोई बड़ा भाई होता है न छोटा भाई होता है कह रहे हैं कि बिहार में तीस्रे नमबर के पार्टी बीजेपी को आख दिखा रही है तो चुरू हर पानी में डुब करके मर जाना चाहिए 2020 पिहारी धनसाबा चुनाओं में जदियू तीसरे नमबर पर रही थी तब जेडियू 122 और बीजेपी 111 सीट पर चुनाओं लड़ी थी पेजर ब्लास्ट के 24 घंटे बाद लेवरन में एक बार फिर सीरियल ब्लास्ट होई हैं और इस बार हिजबुला के वोकी टॉकी को निशाना बनाया गया दो दुन में दो बड़े सीरियल धमाकों की ऐसी तस्मीरे आई जिसने हिजबुला को घुटनों के बल ला दिया पहले पेजर ब्लास्ट में लड़ाके जखमी हुए अब लेवरन मीडिया का दावा है कि वोकी टॉकी को निशाना बनाया गया है बताया जा रहा है कि दो वे रेडियो सेट्स के अलावा कुछ मुबाइल फोन को भी निशाने पलिया गया है साथ बेरूत और बहरी लाकों में धमाकों की तस्वीर आई है खबर ये भी है कि जिस वक्त हिजबुला के चार लड़ाकों का जनाजा निकाला जा रहा था उस जोरान भी कई धमाके हुए ये लेबनेन के अस्पताल की तस्वीरे हैं बाव रखने तक की जगा नहीं 24 घंटे से इसी तरह अमेरजंसी में लोग आ रही है किसी का हाठ टूट गया तो किसी का पैर जखनी हो गया बताया जा रहा है कि पासों से ज़्यादा लोगों को दिखाई देना बंद हो गया हिजबुला के खिलाफ ये सोचा समझा अठाक है लेकिन आम तोर पर ऐसा बहुत कम होता है जब अमेरिका को कॉंटिडेंस में लिए इस्रेल किसी हमले को अंजाम दे वगर अमेरिका ने बताया कि उसे इस हमले की कोई जानकारी नहीं थी कहा जा रहे कि हिजबुला ने 5,000 पेजर को ओडर दिया था लेकिन किसी को नहीं पता था कि सप्लाइचेन पर ही हमला हो जाएगा पेजर हमले के बाद हिजबुला के लड़ाके देहशत में हैं हिजबुला के सदस्यों ने अपने पास से पेजर को दूर कर दिया है लेकिन ये भी उन्हें सुरक्षित नहीं रख पाया हिस्बुला पर सीरियल पेजर अटेक के बाद मीडिय लिस्ट में तनाव चरम पर है इस बारे में हिस्बुला का कहना है कि इसराइल को इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी इसराइल ने ऐसे में आपात कालीन बैठक बुलाई है इन तस्वीरों को जिसने भी देखा वो दहल गया क्योंकि किसी ने सोचा नहीं था कि एक छोटा सा पेजर भी मौत का सामान बन सकता है हर बीत्य लम्हे के साथ हिस्बुला के घाय लड़ाकों की संख्या बढ़ रही है मौत का अंकड़ा भी एक दरज़र हो चुका है कई लोग ऐसे हैं जो अपनी आथे का माचुके हैं सवाल है कि हमले को अंजाम कैसे दिया गया इसे लेकर कई तरह की त्योरी सामने आई लेकिन नियॉक टाइम्स की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्राइल ने इन पेजर्स में एक्स्प्रोसिब छिपा दिया था अल जजीरा चैनल थर्टीन और यूएस टूडे की रिपोर्ट के मुताबिक हर पेजर में करीब 20 ग्राम दिस फोटक फिट किया गया मंगल बार 2,5,3 बजे पेजर्स पर एक मैसेज आया और फिर इन में सिलसले बार धमाके होने लगे साइबर सेक्योर्टी एक्सपर्ट्स ने मारा है कि ये धमाके मोडिफाइड डिवाइसेस की बज़े से हुए सवाल यह है कि जो पेजर लेबनान जाने थे उन पर इसराइल की नजर कैसे पड़ी इसे लेकर कहा जा रहा है कि ये पेजर मेडिन ताइवान जरूर है लेकिन इन्हें भूडा पिस्ट की एक कमपणी को आउट्सोर्स किया गया था जिसने बाद में इसकी शिप्टमेंट लेबनान की लेकिन चुकी ऐसे डिवाइस सीथे तोर पर इंपोर्ट नहीं होते इसलिए इसे एक नस्दी की पोर्ट पर रोका गया लेबनान की एजन्सियों को शक है कि इसी दोरान मुसाद ने पेजर्स में फिस्टोटक लगाये थे जो खबरें आ रहे हैं उसके मताबिक पी-ई-टियन नाम का फिस्टोटक इस पेजर्स में लगाया गया था हलाकि तमाम रिपोर्ट्स के बावजूद इसराइल ने अभी तक इसकी जिम्यदारी नहीं ली है हिजबुल्ला के खिलाफ हुए हमले पर आग बबुला हुआ इरान कहा इसराइल ने एक बार फिर नरसन हार किया है इरान का ये बयान ऐसे वक्त पर आया है जब लेबनान में शोक की लहर है हिजबुल्ला के सांसत अली अम्मार के बेटे की मजट में शामिल होने के लिए कई लोग पहुचें क्योंकि वो भी पेजर अटेक में मारा गया खबर तो ये भी आई की लेबनान में इरान की राजदूट की एक आँख खराब हो गई दूसरी तरफ हिजबुल्ला ने पेजर अटेक में मारे गए अपने लडाकों की तस्वीरे जारी कर दी हिजबुल्ला कमांडर ने कहा कि इसराइल ने पेजर में हाई वोल्टेज ड्रेव भेजी थी जिसकी वज़ा से अंदर की किट और बैटरी में धमागा हो गया ये इसराइल का लिबनान और हिजबुल्ला के खिलाब नए किस्म का हमला है और हम इसका सही वक्त पर माकूल तरीके से जवाब देंगे ये हमारे नागरिकों के खिलाब जगन ने अपराद है हम इस हमले के लिए इसराइली से ना कुछ जिम्मेदार ठहराते हैं और हमें लगता है कि बदले की घड़ी जल्द आने वाली है इरान और हिजबुला की तरह से जिसवक धमकी दी जा रही थी तब रूस की सिक्योर्टी काउंसिल के लीडर सरगेई शेगू तहरान में थे वहां सरप्राइस विजिट पर पहुँचे थे इधर अमेरिका ने इरान से कहा कि ऐसे हालात में सयम बरते मगर दूसरी तरफ रूस ने चक्राव की चिंगारी को भड़का दिया रूस की विदेश मंतराले का बयान आया कि इस मामले में विदेशी एंगल की अच्छी तरह जाच होनी चाहिए 2018 में राइज अन्किन नाम की एक खिताब आई थी उसके मताबिक इसराइल की खूफी अजेंसी अपने दुश्मन को टार्गेट करने के लिए उनके परसनल मोबाइल फोन में पहले भी विस्वोटक लगा चुका है दुनिया के सब्ते बड़े सीरियल ब्लास्ट के बीच फोकस उन कंपनियों पर भी है जिनोंने लेबनान में पेजर सप्लाई किये थे पता चला है कि हंगरी वाले ओफिस में कोई मौजूद नहीं था ये सुपर एक्स्क्लूसिव तस्वीरे बुड़ा पेस्ट की उसी बीच कंपनी के दफ्तर की हैं जिसमें 5000 पेजर बनाने का दावा किया जा रहा है रशियन मीडिया स्पूतनिक इंटरनेशनल ले ये तस्वीरे जारी की है जानकारी के मुताबिक एक कंपनी हंगरी की राजधानी बुड़ा पेस्ट के एक रहाईशी इलाके में रेजिस्टर्ड हुई है ग्राउंड फ्लोर पर ऑफिस का स्पेस है लेकिन दूसरी मनजिल पर अपार्टमेंट्स है चौकाने वाली बात यह है कि यहां मौजूद लोगों के मुताबिक उन्होंने BSE नाम की कंपनी को कभी भी ऑपरेशनल नहीं देखा याने किसी को भी यहां काम करते नहीं देखा गया जबकि ताइवान की गोल्ड अपोलो कंपनी का कहना है कि उसने BSE कंपनी को ही पेजर्स बनाने के लिए अधिकरत किया था हमने अपनी कंपनी का ट्रेडमार्क BSE कंपनी को दिया हुआ है और सीरियल ब्लास्ट में जो पेजर फटे वो हमारे प्रोड़क्ट नहीं है इस बीच लेबनेन की हेल्थ मिनिस्ट्री ने कैज्वेल्टी की फिगर जारी करने के साथ एक बार फिर हमलों के लिए इसराइल को कसूरवा ठहराया इसराइल के साथ तनाव बढ़ता जा रहा है और हम इंटरनेशनल कम्यूनिटी से अपील करते हैं कि मानवा अधिकारों के उलंगनों को नजर अंदाज ना किया जाए आज की जमाने में कोई पेजर के इस्तमाल की सोच भी नहीं सकता लेकिन आप जानकर हैरान हो जाएंगे मिडिल इस्ट और नॉर्थ अमेरिका के साथ एशिया के कई देशों में अब भी पेजर सिस्टम एक्टिव है पेजर अटाक के बीच इस्राइल और हिस्पुल्ला के बीच हमलों का दोट जारी है इस्राइल ने हिस्पुल्ला के कई ठिकानों पर हमला बुलाए और इसकी तस्वीरें इस्राइली डिफेंस फोर्स ने जारी भी की बताया गया कि साउथ लेबनान के कई सीक्रेट बेस को मिट्टी में मिला दिया गया अब के बार मजदल सलेम एरिया में बारूत की बॉच्छार की गई कहा गया कि पाच और टिकानों को समतल कर दिया इसमें हिजबुला के मिलिटरी लोकेशन के अलावा हथियार डिपो भी शामिल था इससे पहले जब हिजबुला के लड़ाके पेजर विस्पोर्ट के बाद इधरूत हर भाग रहे थे तब इस्राइली सेना ने ओडेसा, मरकाबा, बलीदा, मारोन, एल, राज और जीहिन इलागों को टार्गेट कर रही थी इसके अलावा आर्टिलरी युनेट ने भी अपना दम दिखाया ये सब कुछ इस्राइली डिफेंस पोर्स की ब्रीफिंग में सामनी आया साथ अक्टूबर 2023 को इस्राइल पर हुए आतंकी हमले के बाद से हिस्पुल्ला और इस्राइल के बीच टकराव का दाइरा पढ़ा है इस्राइल का दावा है कि उसने करीब एक साल में हिस्पुल्ला के 450 लडाकों का सफाया कर दिया हाला कि दोनों के बीच बारूती टकराव और रॉकेट अटैक के बाद से हजारों लोगों को घर भी छोड़ना पड़ा है वहीं आपको बता दी कि इस्राइल ने अमेरिका को पहले ही बता दिया था कि वो अब पूरी ताकत के साथ हिस्पुल्ला के खिलाफ च्रंग की तैयारी कर रहा है रूस यूक्रेण वार के बीच बेलारूस ने बड़े हमली की आश्रंका चताई है पुतिन के दोस्त ने कहा है कि अगर हम पर हमला हुआ तो तीसरा विश्वयुद होना निश्यत है बेलारूस के राश्चुपती अलेक्जेंडर लुकाश शिंको का ये बयान इसलिए महत्वपून है क्योंकि रूस और यूक्रेन के बीच वार का सिस्टम अब लंबी दूरी की विस्सायलों और अडवान्स वेपन्स तक पहुँच गया है रूस अभी रॉकेट लांचर की तस्वीरे जारी कर रहा है कुर्सक के साथ इस्टन यूक्रेन में यूक्रेन की सिना के खलाफ अजॉल्ट तेस कर दिये गए है आर्टिलरी उनिट के साथ ड्रोन अटैक का कामबनेशन यूक्रेन पर भारी पड़ रहा है महीं यूकरेन का दावा है कि उसने यूकरेन के ड्रोन शक्ति को कमजोर किया 52 ड्रोन में से 46 को मार किराया बागी 5 ड्रोन दिशा से भटक गए और एक वापस रूस की तरफ चला गया हालंकि इसे पहले बेलरूस के लोकाशेंग को बोले कि अगर हम पर हमला हुआ तो फिर तबाही का तीसरा द्वार खुल जाएगा यूक्रेन को या अमेरिका को बिलरूस पर अटेक नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से तीसरा विश्वयुद्ध उश्रू हो जाएगा एक और बड़ा अटेक यूक्रेन ने रूस के हत्यार दीकुबों को निशाना बनाया जिस जगे 30,000 टन बारूद मौजूद हो वहाँ अगर विश्वोट हो जाए या फिर उस जगे को टागेट करके अटेक हो तो फिर कैसी तबाही मचेगी अंदाजा इन तस्वीरों से लगाए जा सकता है विश्वोट भी हुआ और हमला भी यूक्रेन ने रूस के खिलाफ ओफेंसिव स्ट्राइक का एक और एक्जाम्पल दिया इस बार त्वेर इलाके में ड्रोन और मिसाइल अटेक को अंजाम दिया गया हमले के बार डीपो में आग लगाई गई चारों तरफ सिर्फ अगनी का तांटर था आनन फानन में रूस को इवैकुएशन करना पड़ा जानकारों के मुताबिक तोरोपेट्स में और आसपास के इलाकों से लोगों को सुरक्षित जगों पर ले जाए गया यूक्रेणी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कम से कम छे मिसाईले दागी गई नोट करने वाली बात ये है कि यूक्रेण की तीन मिसाईलों को रूसी एर डिफेंस ने इंटरसेप्ट भी किया लेकिन बाकी की तीन अपने टागिट तक पहुँच गई जिसकी वज़े से पूरा इम्मिनेशन डिपोर्ट जलने लगा इस दोरान रूस के हमले जारी रहे कीव इंडिपेंडन्ट की रिपोर्ट कहती है कि रूस ने इस बार न्यूक्लियर प्लांट वाले शहर जेपोर जीया पर हवाई हमले किये सूमी पर भी मिसाईल दागी गई हमले में यूक्रेण को जानमाल का नुकसान हुआ है रूस के खिलाफ यूद में इटली ने यूक्रेण को मदद देने के लिए सपोर्ट करने के लिए आगे आते हुए एर डिफेंस सिस्टम इस महीने के अंतर देने का एलान किया है जंग की सनक तो नौर्ट कोरिया के तना साह पर भी सबार है किम जोंग के आउडर पर एक हपते में दूसरी बार बैलेस्टिक मिसाइलों का टेस्ट हुआ बताया जा रहा है कि इस बार जिन दो मिसाइलों का टेस्ट हुआ वो जापान सागर में जाकर गिरी है साउड कोरिया के जॉइंट सीफ आफ स्टाफ ने बताया कि प्योंग उंके नौर्ट कोई चोन इलाके से मिसाइलों ने उड़ान भरी और 400 किलूमीटर दूर तक का सफर्ट तै किया जापान और साउड कोरिया दोनों ने मिसाइल टेस्ट को लेकर एक बार फिर नौर्ट कोरिया की कड़ी निंदा की लेकिन इस कड़ी निंदा का ताना साह पर कोई फर्क नहीं पड़ा वो बार-बार अपने हतियार की 29 कर रहा है जबकि अमेरिका भी लगतार उचित दूरी बनाई हुए है अमेरिका कह रहा है कि नौर्ट कोरिया की मिसाइल से यूयस को कोई खत्रा नहीं हुआ फिर भी हम पूरिस सेचुएशन पर नजर रखे हुए हैं लेकिन एक्सपर्ट को लगता है कि नौर्ट कोरिया कुछ बड़ा करने वाला है क्योंकि कुछ दिन पहले ही किम जोंग ने अपनी नुक्लियर बम बनाने वाली फैसलिटी का दौरा किया था इससे पहले 600 एम मल्टिपल रॉकेट लॉंचर का टेस्ट किया था अगस में अपनी टीम से कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा घादर ड्रोन बनाए जाएं और उसी दौरान नुक्लियर हमला करने में सक्षम 250 मिसाइल लॉंचर को दुनिया के सामने दिखाया था नौर्ज कोरिया का मिसाइल टेस्ट ऐसे वक्त हो रहा है जब रूस और नौर्ज कोरिया के बीच डिप्लोमेटिक संबंद और मजबूत हो रहे हैं एक साल में दूसरी बार किम जोंग की विदेश मंत्री रूस दौरे पर है चुनावी साल में कौन बिगाड रहा है महराश्र का माहौल विवंडी और बुलधाना में गणिश विसरजन के दौरान पत्थ्राव और उसके बाद बवाल महराश्र में गंपती विसरजन के दौरान दो जग़ बवाल हुआ एक है ठाने का भिवंडी और दूसरा बुलधाना का जलगाव जामोद बीती रात करीब 12 बजे भिवंडी में तब बवाल हुआ जब गणपती विसर्जन के दोरान मुर्ती पर पत्थर फेका गया और मुर्ती खंडित हो गई इसके बाद भारी हंगामा हुआ पुलीस को हाला चंबालने में खासी मशक्कत करनी पड़ी पत्राव के आरोप में पुलीस ने एक यूवक को पकड़ लिया गणपती विसर्जन के दोरान महराश्र के बुलधाना में भी टेंशन हो गई यह हुआ बुलधाना जिले के जलगाव जामो शहर में जहां गणश विसर्जन के दोरान पत्राव की घटना हुई उसमें दो लोग घायल हो गए इन सबसे अलग तस्वीर दिखी महराश्र के धुले में जहां विसर्जन के दोरान जब लोग गणश प्रतिमा के साथ एक बड़ी मश्चित के सामने पहुचे तो मुसल्मानों ने भी गणपती पर जम कर फूल वर्साय और विसर्जन में हिसा लिया महराश्र में ये चुनावी साल है ऐसे में ऐसी आशंका जताई जा रहे हैं कि छोटे छोटे बवाल कहीं कोई राजनेतिक साजिश तो नहीं भीवन्डी और बुल्धाना की घटना क्या कोई राजनेतिक प्रयोग है केंद्र और राजिसरकार से जुड़े हुए लोग इसे विपक्ष की साजिश बता रहे है मारधार हुई, पत्थर चले, लाठी डंडे चले, पुलिस भीड को खदेरती रही सडक पर अराजकता सा आलम रहा ये तस्वीरे महराष्ट में थाने के भीवन्डी की है जो गनपती विसर्जन के दौरान हुए बवाल के बाद किसी जंग के मैदान सा नजर आया पुलिस अभी जाज कर रही है कि इस हंगामे के पीछे कौन-कौन है लेकिन महराष्ट में सताधारी शिंदे वाली सुशेना इस बवाल का ठीकरा विपक्ष पर फोड रही है पुवी करन नहीं करेंगे तो इनको 125 के अंदर समिटना पड़े गए समिटना रपत लेने वाले केंद्री मंत्री गिराज सिंग तो दो कदम आगे बढ़ गए उन्होंने सीधे मुसल्मानों को चिम्मेदाठा रा दिया आज देश के अंदर जहाँ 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 जंशंख्या मुसल्मानों की बढ़ गए है वहाँ वहाँ पुईडाना और भिवंडी बना हुआ है भिवंडी बवाल करने के मामले में पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में लिया है इनसे पुष्टाच कर पुलिस बवाल करने वाले असली गुनहगारों को दबोशने की कारवाई करेगी विवंडी में कल गनपती उत्सव में बवाल हुआ और आज इड मिलादूल भी जलूस में हुआ हंगामा गरिमत रही की पुलिस ने वक्त पर हालाद कंट्रोल कर लिये बीड ने सडक पर आटो रिक्षा को पलट दिया एक बाइक वाले को धक्का मार कर गिरा दिया और ऐसा हंगामा हुआ की बात बिगडने की नोबत आ गई ये तस्वीरे महराश्टर के भिवंडी की है यहां इडे मिलादूल भी जलूस के दोरान अचानक तना हो गया जलूस शांतिपुर्वक निकल रहा था पर कुछ योगों ने दोपईये वहान और आटो रिक्षा पर जहिंडा और नारे लगाना शुरू कर दिया यह हंगामा चत्रपती शिवाजी महराश्ट चोक पर हुआ फिर अफरा तफरी मच गई लगा की कोई बड़ा बवाल हो सकता है जनिमत रही की पुलिस ने इस पर वक्त पर काबू पा लिया कल रात हिंडूओं के उच्सों के दोरान हुआ बवाल और आज मुसल्मानों के पर्व में हंगामा यह कोई सामाने घटना नहीं हो सकती पुलिस यही कनेक्शन की तलाश में चुटी है नए वक्त बिल पर बनी जेपीसी की कल यानि 19 सितंबर और 20 सितंबर को होगी बैठक दो दिल स्टेक होल्डर से चर्चा करेगी जेपीसी नए वक्त बिल पर जेपीसी को अब तक लागों सुझाओं मिले है जेपीसी को 84 लाग सुझाओं एमेल के जरिये मिले 70 बॉक्स में लेखे सुझाओं आए पहले हुई बैठकों के तरह ही 19 और 20 सितंबर को होने वाली बैठक में जेपीसी वक्त बिल पर स्टेक होल्डर से चर्चा जारी रखेगी 19 सितंबर को नए बिल पर पक्ष रखने के लिए पटना लॉकोलिज के बिसी को बुलाए गया है पसमांदा मुस्लिम महास के प्रतनीदी विराय देंगे आल इंडिया मुस्लिम परस्टनल लॉबोर्ड के विचार भी सुने जाएंगे 20 सितंबर को आल इंडिया सज्जाद नश्री काउंसिल मुस्लिम राष्टरे मंच और भारत फर्स्ट के प्रतनीदी अपना पक्ष रखेंगे इसके बाद JPC देश के अलग अलग शेहरों में जाकर नए वक्ट विर पर सुझाव लेगी 26 से एक अक्टोबर के बीच बड़े शेहरों में जाएंगे JPC के सदस से मुंबई, एमदाबाद, हैदरबाद, चन्ने, बेंग्डूर समेथ कई शेहरों में JPC की टीम जाएगी कई मुस्लिम संग्ठन नए वक्ट विल पर JPC के सामने अपना पक्ष रख चुके हैं तमाम स्टेक होल्डर से चर्चा के बाद नए वक्ट विल पर JPC अपनी रिपोर्ट तयार करेगी गणेश उत्सव के बाद मविया में शुरू हुई सीट शेरिंग पर चर्चा पहले दिन सर्वे पर हुई बाद कल होने वाले कॉंग्रेस के धरना प्रदर्शन को उद्धव और शरत पवार ने किया समर्थन सीट शेरिंग पर तीन दिन चलने वाली बैठक से पहले नाना पाटोले, इतेंद्र अहवाज, जैन पाटिल, अनिल देसाई, संजे राउट जैसे नेताओं ने मन्थन किया सोर्सस के मुताबिक पहले दिन सर्वे के आधार पर सीट शेरिंग पर बात हुई सीट शेरिंग पर मविया की तीन दिन बैठक होने वाली थी, कॉंग्रेस के प्रदर्शन के कारण बैठक तल गई अब 20 सितंबर को दोपर दो बजे फिर बैठक मविया की होगी अर्याना में कॉंग्रेस उमिद्वारों के बयान पर विवात शम्षेर सिंग गोगी ने कहा सरकार बनी तो अपना घर भनेंगी नीरश शर्मा बोले 50 वोट पर एक नौकरी का कोटा अपना घर भरेंगे पचास वोट पर एक नौकरी दिलाएंगे कॉंग्रेस उमिद्वारों के इन बयानों ने हर्याना में विरोधियों को मौका दे दिया है हर्याना के सीएम नायप सिंग सैनी ने नीरश शर्मा के बयान को शेर करते हुए कहा कि भुड़ा की नियत और कॉंग्रेस के असली चाल चरितर का प्रचार करते हुए कॉंग्रिस मेनिफेस्टों का पहला वादा नौकरी फिर खर्ची पच्ची पर बाटेंगे हर्याना बीजेपी ने कॉंग्रिस के संकल पत्र और शम्षेर सिंग गोगी का वीडियो शेर करते हुए कहा कि द्रश्टाचार और लूट का इससे बड़ा खुला एलान और क्या होगा भला जेजेपी नेता और हर्याना के पूर्फ डेपटी सीएम दुश्यन चौटाला ने भी कॉंग्रिस पर निशाना साथा दुश्यन ने का कि पहले जमीने बेची सौधागरों को अब खुश करेंगे रिष्टेदारों को फिर पेट भरेंगे ये सब अपना नौकरिया देंगे सिर्फ यारों को इसी बीच सोशल मीडिया पर जुलाना से कॉंग्रिस उमिद्वार विनेश फोगाट का एक वीडियो भी वारेल हो रहा है उमिद्वारों के इन बयानों ने कॉंग्रिस को बैक फुट पर ला दिया है हाला कि अब तक कॉंग्रिस ने अपचारिक तोर पर इन बयानों पर कोई रियाक्शन नहीं दिया है जीतनराम मांजी की पोस्ट पर बिहार में सियासी बवाल आतिशी के सीम चुने जाने पर मांजी ने कहा था दिल्ली को राबरी देवी मुबारक को दिल्ली में आमादबी पार्टी की तरफ से आतिशी को सीम बनाए जाने पर जीतनराम मांजी ने ये रियाक्शन दिया था माजी ने आतिशी को दिल्ली की राबडी दिवी बताया माजी के इस पोस्ट पर RJD सवार उठा रही है RJD माजी पर महिलाओं के अपमान कारोप लगा रही है बियार परदेश के माननी यो मुख्य मंत्री रही है उनके लिए इस तरह का सब ये बता रहा है कि वो महिलाओं का उन्होंने अपमान किया है मुद्दा महिलाओं से जुड़ा है लेकिन जेडियो इसे माजी का बजाग बता रही है वहीं BJP कहती है कि माजी की भाव नंकल अप नहीं थी वह मजाक के लहजे में भी बहुत बात बोलते है या दूसरा एक हो सकता भाशा नहीं भाव समझिये वह ऐसा उनका मंतब नहीं यह भी हो सकता है अंद्रूनी मंतब जितन राम मान्जी जी ने इस देश की जनता का सम्मान किया है जितनरा मांजी जी ने इस देश में लोकतंदर को मजबूत करने के लिए एक सवाल उखाया है जितनरा मांजी बिहार के पूर्व सीम रहे हैं राबली सरकार में मंत्री भी रहे हैं इसलिए आरजेडी सवाल पूछ रही है आखे इतने वरिष्ट नेता ऐसा बयान कैसे दे सकता है पहले चरन के मद्दान के बाद जो मुकश्मीर में बड़ी सियासी सरगर्मिया इंजीनर रशीद ने कहा सब के लिए खुले हैं मेरे दर्वाजे उमर अब्दल्ला बोले बीजेपी को फाइदा पहुचा रहे हैं रशीद इंजीनर रशीद को जब से चुना प्रचार के लिए कोट से जमानत मिली है जो मुकश्मीर में सियासी तपिश बड़ गई है प्रचार में जुटे इंजीनर रशीद कह रहे हैं कि हमारे बगार कोई सरकार नहीं बनेगी इंजीनर रशीद लोकसपा चुनाओं में उमर अब्दला जैसे दिगज को दूल चटा चुके है अब उनके प्रचार में उतरने के बाद गाटी में सियासी धनित बदलने लगा है इसलिए रशीद अप नैशनल कॉंटरंस के निशाने पर है जो मुमें बीजेपी मजबूत है वही कश्मीर में कॉंग्रस एंसी गटवंदन की पीड़ीपी के साथ टकर है लेकिन इंजी ने रशीद के मैदान में आने से जमीन पर समीकरन बदल रहा है लेंड फॉर जॉब इसकैम में लालू पसाद यादव और टेजस्वी यादव के बाद अब बढ़ी देश प्रताप यादव की भी मुश्किलें राउजविन्यू कोट ने सभी आरोपियों को साथ अक्टूबर को अदालत पे पेश होने के लिए कहा तेश प्रताप यादव का नाम चार्शीट में आरोपि के तौर पर नहीं था लेकिन अदालत ने कहा कि इस मनी लॉंडरिंग में तेश प्रताप को भी फाइदा पहुचा है इसलिए उनकी संलिप्तता से इंकार नहीं किया जा सकता है देश प्रताप भी A.K. Infosys Limited के निदेशक थी लालू प्रशाद यादव और उनका पूरा का पूरा परिवार सत्ता का उप्योग सिर्फ और सिर्फ रस्टाचार के लिए करता है आस तो कोट ने भी इस बात को मान लिया मनी लॉंडरिंग और लैंड फॉर जॉब जैसे मामलों में मुकदमा चलाने के लिए प्रयाप्त प्रत्रम दिश्ट्या सबूत है कोट ने उन्हें समन किया 2004 से 2009 तक लालू प्रसाद यादव के देश के रेल मंत्री रहते हुए नौकरी के बतले जमीन लेने का आरोप है इस मामले में 10 अक्टूबर 2022 को CBI ने चार्शी डाखिल की थी अरे किस बात का लेन फर जो इस तरी बनाविटी केस बनाकर करके सप्रिमेंटी चार्शीट के अधार पर तुम एक प्रस्फर्शन क्रियेट करना चाहते हो आरोप है कि पटना में लालू प्रसाद यादव के परिवार ने 1.05 लाख स्वाई फीट जमीन पर कसी तोर पर कबज़ा करका है कहा ये जाता है कि जमीन का पैसा नगत में दिया गया था देश के कुछ हसों में बाड़ बारिश का प्रकोप है देखते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ खबरें दो मिनट में कल से लगातार हो रही जमाजम बारिश से यूपी के चुत्रकूर जिले की कई लाकी जिल्मग्ड हो गए है मंदाकिनी नदी का चलिस्तर बढ़ा तो रामघाट की सभी दुकाने पानी से लवालब हो गए यहां के व्यापारियों को अपनी दुकाने खाली करके सुरक्षित जगहों पर जाना पड़ा यूपी के गुंडा में बार से किसक अदर हालात बिगड़े हुएं इसे ड्रोन क्यामरी की नजर से समच सकते हैं गुंडा में घागरा नदी खतरिक निशान से 36 सेंटिमीटर उपर बह रही है इसे दो तहसीलों में पाड़ा गई है पारनसी में गंगा और वरुना दोनों नदिया उपान पर हैं वरुना नदी के जो तटवर्ती लाके हैं वहां घरों तक पानिक पहुँच चुका है लोग नाओं के जरिये सुरक्षित ठिकाना तलाश रही है यूपी के उन नाओ में भी गंगा का जलस्तर बढ़ा तो कई लाके जल्मग्न होगे लोग अपने घरों में कैद हैं और इस मुसीबत की घड़ी में सिर्फ नाओ का ही सहारा ली रही है यूपी के सोन भत्र जले में 30 घंटों की बारिश से बड़ा खत्रा पैदा हो गया धंदरॉल बान में कई जगहों पर पानी का रसाब हो रहा है खत्रे को देखते हुए बान के सभी 22 फाटक खोल दिये गया लेकिन इससे एक नया खत्रा ये पैदा हो गया है कि इसकी जद में कई गाउं आ सकते हैं यूपी के प्रियागराज में अभी कई रहाईशी बस्तियों में बार का पानी खुसा हुआ है सडकों और गलियों में अभी नाओ चल रही है क्या पाकिस्तान को जाने वाला पानी बंद कर सकता है भारत सिंदू जल समझोते की समिक्षा के लिए भारत ने पाकिस्तान को भेजा अब चारिक नोटिस जिस इंडस वाटर ट्रिटी के तहट लगबक 80 पीजदी पानी पाकिस्तान को जाता है और भारत केवल 20 पीजदी पानी का ही इस्तमाल कर पाता है इस संदी की भारत सरकार समिक्षा करना चाहती है इसके लिए भारत सरकार ने बाकायदा पाकिस्तान को नोटिस भेज दिया है। इसके लिए भारत और पाकिस्तान के बीच सिंदू जल नदी संधी के लिए 9 वर्षों तक बातचीच चली थी। उसके बाद सितंबर 1960 में इस पर हस्ताक्षर भी हुए थे। हाला कि ये हस्ताक्षर में वर्ल्ड बैंक भी मौजूद था। इन सब के बीच मेक्सिको से भी बार की डराने वाली तस्वीरें सामने आए। यहाँ कुआलको इलाके में भारी बारिश के बाद जीवन अस्वेस्त हो गया। बोरिस दुफान के बाद अब डानुबे नदी ओवरफ्लो हो चुकी है। रोमानिया, पोलेंड, आस्ट्रेलिया और चेक रिपब्लिक में बार बारिश से ही मौत का आकड़ा 20 को पार कर चुका है। अब भी कई लोग लापता बताए जा रहे हैं। बाद के वजह से भारत के पड़ोसी देश मेंमार में भी भारी तबाही मची है। यूएन ओफिस के मुताबिक सेलाप के वजह से कम से कम 226 लोगों के मौत हो गए। सततर अभी लापता हैं। ठाई लाप हेक्टियर से जादा का इलाका पानी में डूप चुका है। अथोर्टीस का कहना है कि बाद के वजह से 6,30,000 से जादा लोग प्रभावित हुए हैं। पानी के साथ आग ने भी तबाही मचाई। साथ अमेरिका के ब्राजील और इक्वाडोर में जंगल की आग से काफी नुकसान हुआ। हजारों हेक्टियर जंगल जल कर खाक हो चुके हैं। अब अधिकारियों का कहना है कि क्लाइमेट टेरिरिजम यानी परियावरन आतंकवाद के वजह से जंगल जल रहे हैं। आज से शुरू हुए स्पेस एक्सपो में भी रखा गया है। अंतरिक्ष यात्रियों को साल 2040 तक चंदरमा पर उतारने का लक्ष रखा गया है। सबसे आज बड़ा फैसला लिया गया है कि चंदरयान 4 मिशन को और एक्सपैंड किया गया, इसमें और बड़ा किया गया, इसमें एलिमेंट्स नहीं जोड़े गए। बैंगलिरू में जो एक्सपोस शुरू हुआ है, उसमें भारती अंतरिक्ष टेशन का डिजाइन भी नुमाईश के लिए रखा गया है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो 2030 के बाद इस स्पैस टेशन को अंतरिक्ष में स्थापित किया जाएगा। अगर स्थापित किया जाएगा।